नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 12 मई दोपहर 3 बजे राजस्थान की खास खबरें। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि दोस्तों, सीधा जेल से आ रहा हूं। अभी मैं और परिवार हनुमान जी, शिव जी और शनि महाराज की पूजा करके आ रहे हैं। हनुमान जी की हम विशेष कृपा है, बजरंगबली की कृपा है जो मैं अचानक आपके बीच में हूं। किसी को उम्मीद नहीं थी कि मैं आऊंगा। हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है, 2 राज्यों के भीतर है। अभी 10 साल पुरानी पार्टी है। इसे कुचलने में और खत्म करने में प्रधानमंत्री जी की कोई कसर नहीं छोड़ी। एक साथ हमारी पार्टी के टॉप 4 नेता जेल भेज दिए। बड़ी बड़ी पार्टियों के 4 टॉप नेता जेल भेज दिए जाएं, पार्टी खत्म हो जाएगी। पार्टी के लिए भी इन्होंने सोचा, लेकिन आम आदमी पार्टी एक सोच है, जितना खत्म करने की सोचते हैं उतना बढ़ती है। जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं, मोदी जी सबसे पहले केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के बारे में बात करते हैं। वो चाहते हैं कि आपको कुचल दिया जाए, ये तानाशाही है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट मामले में एक के बाद एक गिरफ्तारी जारी है। पुलिस की ओर से अब तक 11 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। आरोपियों में सवाई मानसिंह अस्पताल का सहायक प्रशासनिक अधिकारी गौरव सिंह, फोर्टिस अस्पताल का विनोद सिंह, गिरिराज शर्मा, भानु लववंशी, EHCC hospital का अनिल जोशी, बांग्लादेशी नागरिक नूरुल इस्लाम, मेहंदी हसन शमीम, मोहम्मद असनानुल, मोहम्मद आज़ाद हुसैन, सुमन जाना और सुखमय नंदी शामिल हैं। लेकिन इस मामले में अब तक एक भी बड़ा नाम पुलिस लिस्ट में नहीं है जिसे पुलिस की ओर से गिरफ्तार किया गया हो। अब तक एक भी किसी डॉक्टर की गिरफ्तारी नहीं की गई है, जबकि पुलिस के सामने आ चुका है कि पूरा खेल निजी अस्पतालों में खेला गया। फर्जी NOC मामले में मुख्य भूमिका SMS अस्पताल की रही। मानव अंगों के खरीदने बेचने के मामले में ACB, police और पूरी सरकार लगी हुई है। सभी अपने अपने स्तर पर कार्य कर रहे हैं। प्रदेश में 1.25 लाख सरकारी स्कूलों के 80,70,000 से अधिक बच्चों को 15 अगस्त तक सरकार से हर सामग्री और योजना का लाभ दिलाने की तैयारी है। शासन सचिवालय में शासन सचिव कृष्ण कुणाल की अगुवाई में 5 विभागों की कॉमन बैठक में यह डेडलाइन ली गई है। इसके लिए टेंडर से लेकर सप्लाई तक सब कुछ समय रहते करने की कार्य योजना है। यह सब करने की एक वजह यह भी है कि निःशुल्क पुस्तक वितरण हो या स्कूटी योजना, सरकारी काम 3 महीने से लेकर 1 साल तक डिले रहते आए हैं। आयुक्त समग्र शिक्षा अभियान अविचल चतुर्वेदी ने इतना ही कहा कि हर योजना का लाभ बच्चों तक निर्धारित समय पर पहुंचे, इसके लिए योजनाबद्ध तरीके से काम किया जाएगा। वित्त विभाग को भी शामिल किया गया ताकि फंड स्वीकृति जारी होने को लेकर संभावित अड़चनों पर चर्चा कर ली जाए।
जेके लॉन अस्पताल में ब्लड बैंक से प्लाज्मा चोरी के मामले को दबाया जा रहा है। अस्पताल प्रशासन की ओर से बनाई गई कमेटी ने सरकार को अपनी रिपोर्ट भेज दी है, जिसमें कमेटी ने अधीक्षक की लापरवाही नहीं मानी है। कमेटी ने इस मामले में blood bank incharge doctor Satyendra Chaudhary की लापरवाही मानी, जिसके बाद चिकित्सा विभाग की ओर से सत्येंद्र चौधरी को ईपीओ कर दिया गया। वहीं सबसे पहले पकड़े जाने वाला आरोपी लैब टेक्नीशियन किशन सहाय कटारिया फरार चल रहा है। जेके लॉन की कमेटी की ओर से इस मामले में इन्हें दोषी मानते हुए विभाग को रिपोर्ट दी गई। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में यह नहीं बताया कि अधीक्षक ने समय पर कभी ब्लड बैंक की मॉनिटरिंग तक नहीं की। वहीं पुलिस की ढिलाई भी इस केस में सामने आ रही है। मामले में एक कमेटी एसीएस मेडिकल की ओर से बनाई गई है, जो मामले की जांच में जुटी है। अब रोडवेज कर्मचारियों की भी ऑनलाइन अटेंडेंस होगी, उन्हें मोबाइल ऐप पर हाजिरी लगानी होगी। इस संबंध में जयपुर रोडवेज मुख्यालय से आदेश जारी हुए हैं। इसके लिए रोडवेज प्रबंधन ने अटेंडेंस मैनेजमेंट सिस्टम ऐप तैयार किया है। इसी एप्लीकेशन पर रोडवेज कर्मचारियों की अटेंडेंस लगेगी। ऑनलाइन अटेंडेंस होने से काम में पारदर्शिता आएगी। कर्मचारी अब आ रहे हैं और जा रहे हैं, इसका पता चल पाएगा। अफसर हो या कर्मचारी अपनी मर्जी नहीं चला सकेंगे। इससे जहां कर्मचारियों की आने जाने की दिनचर्या में बदलाव आएगा, वहीं रोडवेज प्रशासन के कार्यों में भी पारदर्शिता आएगी। इससे पहले कर्मचारी रजिस्टर में हाजिरी लगाते थे, लेकिन अब ये बंद हो जाएगी। इस ऐप का क्षेत्र निर्धारित किया गया है। अटेंडेंस लगाते समय कर्मचारियों को डिपो के 200 मीटर के दायरे में रहना होगा। इस सीमा में रहकर वह अपनी उपस्थिति दर्ज कर सकेंगे। अगर इससे ज़्यादा दूरी पर होंगे तो हाजिरी नहीं लगेगी। चिकित्सा विभाग की टीम ने ऑपरेशन ब्लैक थंडर के तहत राजस्थान गुजरात बॉर्डर पर डूंगरपुर जिले के पूनावाड़ा गांव में पिछले 3 साल से फर्जी तरीके से एक किराए के कमरे में संचालित चिकित्सालय का भांडाफोड़ किया है। साथ ही अस्पताल संचालक 10वीं फेल युवक के खिलाफ धम्बोला थाने में मामला दर्ज करवाया है। पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर अनुसंधान शुरू कर दिया। सीएमएचओ डॉक्टर अलकार गुप्ता ने बताया कि ऑपरेशन ब्लैक थंडर के तहत टीम पूनावाड़ा गांव में मां जनरल हॉस्पिटल पहुंची। यहां पर कोई चिकित्सक व स्टाफ नहीं था। चिकित्सालय में 8 बेड थे, इनमें से 2 बेड पर 2 मरीज भर्ती थे। जांच के दौरान यह अस्पताल जितेंद्र भगौरा की ओर से चलाना पाया गया और जांच के दौरान चिकित्सक होने के कोई दस्तावेज मौके से नहीं मिले। वहीं टीम ने जितेंद्र को झोलाछाप बताते हुए मामला दर्ज करवाया है। टीम को मौके पर गर्भपात, बीपी, एंटीबायोटिक दवाइयां मिली हैं, जिसे जब्त किया है। राजधानी जयपुर में अनोखा फैशन शो हुआ। इसमें एक मां ने अपनी बेटी को गोद में लेकर रैंप वॉक की, साथ में बेटा हाथ पकड़कर चलता रहा। शो में 5 से 6 साल के बच्चों ने भी अपने पेरेंट्स के साथ रैंप वॉक की। वहीं देश विदेश से आए मॉडल्स डॉग के साथ रैंप पर उतरे और कपड़ों का कलेक्शन शोकेस किया। फैशन शो में गर्मी के समर कलेक्शन को शोकेस किया। दरअसल यूनाइटेड कलर्स ऑफ बेनेटन की ओर से नारायण निवास स्थित पल्लाडियो में फैशन शो आयोजित किया गया। वॉग इंडिया के सहयोग से हुए इस फैशन शो में कपड़ों को स्टाइल अंदाज में शोकेस किया।
यह कार्यक्रम फैशन की शाम को परिवार की एकजुटता का संदेश देता भी नजर आया। इस शो में शहर के कई बड़े नामचीन फैशन डिजाइनर्स और फैशन लवर्स शामिल हुए। राजधानी जयपुर की होटल में दिल्ली की महिला से रेप का मामला सामने आया है। पीड़िता अपनी बहन को एग्जाम दिलाने आई थी। होटल रूम में अकेला पाकर आए सात दोस्त ने रेप किया। दिल्ली पुलिस ने 0 नंबर FIR काटकर जयपुर के चित्रकूट थाने भेजी है। दिल्ली निवासी 33 साल की महिला ने दी रिपोर्ट में बताया कि वह पिछले करीब 23 साल से दिल्ली निवासी 38 वर्षीय सुशील कुमार को जानती है। 14 अप्रैल को चचेरी बहन का जयपुर में एग्जाम था। एग्जाम दिलाने के लिए उसे बहन के साथ जयपुर आना था। मोबाइल कॉल पर आरोपी सुशील से बात होने पर जयपुर आने के बारे में बताया। उसे भी साथ घुमाने ले जाने की कहकर आरोपी सुशील साथ आ गया। यहाँ चित्रकूट नगर स्थित एक होटल में अकेला पाकर जबरन रेप किया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। दूदू जिले के निकटवर्ती सेदरिया में बदमाशों ने दुस्साहस दिखाते हुए घर के बरामदे में सो रही मां बेटी के नाक से सोने की नथ तोड़ ले भागे। परिजनों ने बदमाशों का पीछा भी किया, लेकिन वे अंधेरे में ओझल हो गए। पीड़िता के पुत्र किशनलाल जाट ने थाने में अज्ञात बदमाशों के खिलाफ दर्ज करवाई रिपोर्ट में बताया कि मां स्याणी देवी व बहन मंगली देवी पत्नी कजौड़ जाट निवासी तामड़िया रात को घर के बरामदे में सो रही थी। आधी रात के बाद दो युवक मकान में पीछे से खेतों की जाली काटकर घर में घुसे तथा उसकी मां के 7 ग्राम व बहन की 10 ग्राम सोने की नथ तोड़कर ले भागे। छीना झपटी में दोनों मां बेटी घायल हो गई। सूचना पर माधोराजपुरा SHO Devendra Chawla ने मौका मुआयना कर संदिग्धों से पूछताछ शुरू की। ग्रामीणों ने आक्रोश व्यक्त करते हुए पुलिस से बदमाशों को गिरफ्तार करने की मांग की है।